हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीमानंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya। दोस्तों आज मैं आ चुका हूं हल्द्वानी में और हल्द्वानी में आप देख रहे हैं कि जिस जगह पर मैं खड़ा हुआ हूं, अगर मैं इस सामने के एरिया को दिखाऊं तो यहाँ पूरा का पूरा आपको DIY garden दिखेगा और बहुत ही सुंदर तरीके से डेकोरेट किया हुआ। साथ ही यहाँ पर भी बिल्कुल लाइन से आप देखेंगे कुछ ना कुछ पॉट्स रखे हुए हैं और सब में DIY का वर्क है। और इसके बाद में अगर इस साइड को भी पूरा का पूरा आपको दिखाते हुए जाऊं तो पूरे गार्डनिंग आप देख सकते हैं एक लाइन से कि कितने सारे ऑयल कैन का भी इन्होंने यूज कर रखा है। तो सारी गार्डनिंग को हम देखने वाले हैं आज के एपिसोड में और मुझे लग रहा है कि इसके मुझे जो है दो या तीन वीडियो बनाने पड़ेंगे, तो ज़रूर सारे वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए आज जो है हम इसका फर्स्ट पार्ट शुरू करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है मैम आपका Hamari Bagiya यूट्यूब चैनल में।
नमस्कार सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है मेरी इस छोटी सी बगिया में।
आप तो छोटा कह रहे हैं अपने बगीचे को, लेकिन यहाँ इतना आकर के सुकून मिल रहा है।
<laughs>
जैसे ही मैंने गेट से एंट्री की तो चारों ओर का जो नज़ारा है वो देख करके एकदम से जो है मन खुश हो गया। हर तरफ कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ जो DIY है वो आपने कर रखा है। तो ये जो शौक है ये कब से शुरू हुआ आपका?
सर शौक तो ऐसा है कि बचपन से था, बट ये है कभी कुछ प्रॉब्लम्स कभी कुछ, तो अब मतलब कुल मिलाकर के अब जा कर के शौक मैं पूरा कर रही हूँ। बट गार्डनिंग का भी और क्रिएटिविटी का भी शौक मुझे बचपन से ही था और मैं हाँ, वो मैं करती रहती थी।
अच्छा, कुछ ना कुछ करती रहती थी। तो बिल्कुल इस शौक के बारे में हम पूरा जो है पूरी तरह से आपसे बातचीत करेंगे, सारी जानकारी लेंगे, सब कुछ देखेंगे डिटेल में।
जी।
लेकिन उससे पहले थोड़ा सा आपका परिचय जानना चाहेंगे, आपका नाम और कहाँ रहती हैं?
अ, सर मेरा नाम दीपा लोशाली और मैं हल्द्वानी, ये तीन पानी, ये एरिया जो है गौजाजाली में आता है।
ठीक ठीक ठीक, हल्द्वानी तीन पानी से।
जी। हाँ जी।
बहुत ही सुंदर। और हर जगह जो है कुछ ना कुछ देखिए ऊपर नीचे कॉर्नर में, तो कौन से एरिया को सबसे पहले दिखाएंगे आप?
Thank you sir. <laughs> सर <laughs> वो तो आप पर डिपेंड करता है कि आप कहाँ से शुरू करें, बट मेरे लिए तो सब कुछ <laughs>
बिल्कुल, मुझे ये कॉर्नर जो है मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। ये जो एरिया खास तौर से आपने बनाया है, यहाँ जो है एक ये जो ग्रीन मैट है, जो ग्रास मैट होती है, तो उसी को लगाया और बहुत अच्छा कॉर्नर आपने डेवलप किया है यहाँ पर।
जी। हाँ सर, ये, ये तो मैंने अभी कल शाम ही कंप्लीट किया है। मतलब मैं सोच रखा था कि मैंने एक छोटा सा फाउंटेन भी मैंने बनाना है, मैं मोटर वगैरह ला कर रखा था मैंने, और कल सिर्फ एक डेढ़ घंटे में ही मैंने फटाफट से, जब मुझे मालूम चला कि आप आने वाले हैं तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसको भी बनाया जाए।
ठीक ठीक ठीक। हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा, चलिए, यानी कि बहुत कम समय में कल शाम को ही ये तैयार हुआ।
बहुत ही कम टाइम में मतलब मैंने बनाया है। और <laughs> हाँ,
बहुत बहुत अच्छा लगा। देखिए ये किस तरीके से आपने बनाया, क्या किया है ऐसे?
ये सिर्फ मैंने अभी तो मतलब जुगाड़ से ही किया है सब कुछ और सब वेस्ट चीज़ें ही हैं इसमें।
तो ये जैसे है नीचे क्या कोई टब लगाया बड़ा सा प्लास्टिक का?
अ, हाँ जी, ये एक बड़ा सा टब था मेरे पास, हाँ प्लास्टिक का टब था, तो मैंने उसी में अंदर से बाल्टी रख के उसके ऊपर मेरे पास ये ये भी मेरा डीआईवाई है। ये मैंने सी हाँ, इसके नीचे बाल्टी है, ग्रीन ग्रास रखा है, ये मैंने डीआईवाई बनाया था अपना सीमेंट का।
अच्छा ये बाल्टी, ये नीचे क्या बाल्टी भी रखा हुआ है? ठीक ठीक। सीमेंट से।
हाँ जी, तो मैंने इसको यहाँ यूज़ कर लिया और ये
ठीक ठीक। और ये भी आपका कोई Waste Material है क्या?
आ,
नीचे जो है पॉट की तरह लग रहा है कुछ?
हाँ, ये भी एक मतलब मैं काफ़ी टाइम पहले लेकर आई थी इसको, तो उसके नीचे मतलब सब थोड़ा-थोड़ा सब जुगाड़ से ही किया हुआ है।
और ये बुद्धा लगा करके उनके पीछे से ये जो है पाइप इसमें लगा दिया।
हाँ, बुद्धा जी भी मैं लेकर आई थी। हाँ जी, हाँ जी, मैंने सोचा तो बहुत कुछ था कि इसका कुछ और मतलब किया जाए।
ठीक। तो ये तो कूलर की मोटर होगी ना नॉर्मली उससे के अंदर जो रहता है पानी के लिए, जो कि मेरे ख्याल से हंड्रेड रुपीज़ में भी मिल जाता है इस टाइप के।
हाँ जी, ये कू-, कूलर की, हाँ जी, हाँ जी, कूलर की मोटर है नॉर्मली। हम्म। हाँ हाँ हाँ, ये 150 में मुझे मिली थी।
जी जी। तो ये इलेक्ट्रिसिटी वायर भी मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, कहाँ से क्या गया है, कैसे किया?
<laughs> तो बस मैंने ऐसे ही इसको पेड़ों की, हाँ इधर से, हाँ ये उधर से मैंने कनेक्ट किया है।
अच्छा अच्छा ये पतली सी तार जो है गई है। ठीक ठीक, जो कि बिल्कुल पेड़ पौधों से ढका भी हुआ है और बहुत अच्छा एरिया यहाँ डेवलप किया है।
जी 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 हाँ, मैं दो मोटर लेकर आई थी, मैंने कहा मैं कुछ ऐसा बनाऊंगी, तो अभी एक का तो मैंने यूज कर लिया, अभी एक रखी हुई है, उसका मैं यूज बहुत जल्द करूंगी।
ठीक ठीक। लांचो बहुत सुंदर लग रहे हैं, तो कहाँ से लाते हैं सब?
हाँ थोड़ा ये हमारे मंडी है ना, आ, पास की नर्सरी गोल्डन, हाँ जी हाँ, यहीं पर मंडी, तो वहाँ पर मैं लेकर आई थी।
हल्द्वानी में ही। ठीक ठीक ठीक।
ये थोड़ा सा कलर ऐड करने के लिए मैंने एक लांचो भी लगा दिया।
बहुत बहुत ही सुंदर एरिया देखिए यहाँ लग रहा है। और इसके अलावा मैं अगर इस साइड में दिखाऊं तो देखिए कितने प्यारे प्यारे एकदम टॉय जैसा बनाया है डीआईवाई।
जी हाँ, ये सब, ये सब Waste Material ही है सर।
तो ये क्या सीमेंट से बनाया है?
अ, ये सब नीचे जैसे डिब्बे होते हैं एक एक लीटर के पेंट के वो है, और ऊपर ये लंबी सी जो इसका फेस वगैरह बना है, ये बॉटल है एक लीटर की, एक डेढ़ लीटर की बोतल है।
हम्म हम्म हम्म। अच्छा अच्छा। अच्छा, बॉटल के ऊपर, डिब्बे के ऊपर ये सब सीमेंट लगा लगा करके क्या किया है?
और ये हाँ जी, बॉटल और हाँ वो सब है। <laughs> जी जी जी, इसमें भी दो बॉटल पीछे से और एक नीचे से बॉक्स वो है, ऐसे करके किया है।
हम्म। तो ये सीमेंट क्या, ये जो ब्लैक सीमेंट या भूरे रंग का होता है वो है या व्हाइट सीमेंट है?
नहीं नहीं, ब्लैक वाला, ब्लैक।
ब्लैक वाला है नॉर्मल।
जी जी जी।
ठीक ठीक। देखिए कितने अच्छे से।
और ये भी मेरे खुद के डीआईवाई है, ये जो है, ये जो पॉट मैंने, हाँ जी हाँ जी, मैंने इसमें कुछ अपना बॉन्साई या कुछ ऐसा प्लांट लगाने के लिए बनाया था।
अच्छा, ये ये जो पॉट बनाया है तो ये सब भी सीमेंट से ही बनाए हुए।
जी जी, इसमें मैंने सिर्फ अभी ऐसे ही रख दिया है, मैं कुछ आगे इसमें लगाऊंगी कुछ प्लांट। और ये सब, ये भी, ये सब है, मतलब सोचते रहती हूँ दिमाग में कभी कुछ कुछ।
कुछ भी दिमाग में आया बस उसी को बना दिया।
हाँ जी। <laughs> तुरंत बना लिया।
देखिए बहुत ही सुंदर। तो ये सब क्या कोई प्लास्टिक के पॉट वगैरह थे उसी का यूज करके बनाया है क्या ये?
हाँ हाँ, एक मेरे पास ना कागज का वो था, एक बॉक्स था, तो उसकी शेप का मैंने वो लिया है।
अच्छा अच्छा। ठीक ठीक। कुछ कुछ थर्माकोल के भी इस टाइप के आते हैं शेप के,
हाँ, थर्माकोल के आते हैं, बट वो एक गिफ्ट पैक था मेरे पास, हाँ वो उसका कागज का, कार्डबोर्ड का, तो उसी का शेप के मैंने ये सारे बनाए हैं।
गिफ्ट पैक था। ठीक। और यहाँ से ये ये भी बोगनविलिया चढ़ा है क्या या और है कुछ?
नहीं, ये वो ट्रम्पेट वाइन।
अच्छा, ट्रम्पेट वाइन का है।
हाँ जी, ये अभी मैंने इसकी कटिंग करवाई, पूरा ये जो आ, हमारी ग्रीन नेट है ना, पूरा इसमें मतलब फूलों से लद चुकी थी ये,
हम्म हम्म हम्म।
बहुत ही सुंदर। यहाँ अगर मैं दिखाऊं तो इस जगह पर ये तुलसी मंच है। हालांकि इस समय सर्दी बहुत पड़ी थी तो काफ़ी पत्ते झड़ गए, तो थोड़े थोड़े पत्ते अब निकलना शुरू भी हो रहे हैं यहाँ पर।
ये थोड़ा डॉर्मेंसी, हाँ बहुत इस बार बहुत सारे प्लांट्स हमारे सूख गए। हाँ जी, हाँ।
तो घर के सामने ही ये तुलसी मंच है और उसी के किनारे किनारे भी देखिए कि सुंदरता से यहाँ पर डेकोरेशन किया हुआ है। तो ये सब भी आपके अभी तो पॉलीथीन में ही है ये सारा।
हाँ, ये बात में मतलब शॉर्ट टाइम था तो मैंने सोचा कि इसको लगाना क्या, अभी मैं इसी में रख देती क्योंकि अभी इनका ना हाँ सीजन थोड़ा जाने ही वाला है, तो लगा करके इनको।
अब सीजन जाने भी वाला है। ठीक। और ये ये जो बॉक्स आपने तैयार किया है कोई क्रेट है क्या?
ये भी एक क्रेट है, उसको मैंने ग्रीन ग्रास से कवर कर दिया है।
अच्छा, ग्रीन ग्रास से आपने कवर कर दिया। और ये सब क्या पत्थरों का ही यूज किया है?
जी जी जी। <laughs> ये भी पत्थर, ये भी स्टोन पेंटिंग कह सकते हैं आप।
स्टोन पेंटिंग है।
<laughs> जी। तो तुम भी करो ना
यहाँ मुझे एक चीज दिखाई दे रही है, Antra Creation जीरो किलोमीटर, ये क्या है?
ये सर एक पिलर बनवाया था काफी टाइम पहले। पहले ऐसा था ना कि मेरा यहाँ पर गार्डन था, मतलब छोटा सा मिनी ग्री, ग्रीन ग्रास लगाई हुई थी।
हम्म हम्म हम्म।
तो फिर ये नेट लगाने के बाद उसमें घास की ग्रोथ उतनी नहीं हो पाती थी, तो मैंने इसको पक्का करवा दिया और इसमें ये मैट बिछा दी।
ठीक ठीक ठीक। हम्म हम्म।
तो इसके नीचे जो है हमारा जाल है, मतलब जाल में से एक इस तरह से मैं आपको दिखाऊं, ये यहाँ पर ये देखिए, हाँ ये यहाँ नीचे, हाँ सीढ़ियाँ हैं, नीचे मोटर लगी है ना हमारी पानी की, तो ये एरिया थी, इसको लगाने के बाद ये एरिया थोड़ा सा वो लग रहा था गंदा सा, तो मैंने इसको भी कवर कर लिया।
अच्छा अच्छा, ये ये तो सीढ़ियाँ भी बनी हुई है, प्रॉपर मोटर लगी हुई है। ठीक ठीक।
इस जाल को ही स्टैंड करने के लिए ये पिलर हमने बनवाया था पहले।
और ये आपका क्रिएशन है तो इसलिए ये Antra Creation कर दिया है।
जी हाँ जी, तो मैंने अपने चैनल का भी प्रमोशन कर दिया है।
अच्छा अच्छा, आपका चैनल भी है तो Antra Creation नाम से आपका चैनल भी है यूट्यूब पर।
<laughs> हाँ, इस नाम से। जी जी, सामने भी मैंने बोर्ड लगा रखा है Antra Creations का।
तो ये जितने भी DIY देख रहे हैं तो इसको आप देख सकते हैं किस तरीके से ये बना है। और ये सब जो है Antra Creation इस चैनल पर आपको मिलेगा। तो इस चैनल को भी आप लोग ज़रूर देखिएगा और मैं इस चैनल का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ज़रूर दे दूंगा आपको।
Thank you sir. आपके माध्यम से मैं आपके व्यूवर्स से कहना चाहती हूँ कि मेरे चैनल पर भी एक बार ज़रूर विजिट कीजिए और मेरी मेहनत को थोड़ा सा <laughs> जी जी।
बिल्कुल एकदम ये सब चीज़ें Waste मटेरियल से बना हुआ है और Waste मटेरियल से इतनी सुंदर चीज़ें बन सकती है, मुझे आज आकर के यहाँ पता चल रहा है।
हाँ जी। <laughs>
यूट्यूब पर तो मैंने बहुत देखा है इस तरह की चीज़ें, लेकिन फर्स्ट टाइम अपने आंखों से मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पर।
जी, ये भी <laughs> Waste पत्थर ही है। <laughs> ये देखिए, हाँ तो मैं पत्थर पत्थरों को भी नहीं छोड़ती।
अच्छा अच्छा, मतलब इधर उधर से जहाँ भी पत्थर मिले उसको लेकर के आ गए और उसी से आपने सारा का सारा ये डेकोरेट किया।
<laughs> जहाँ भी, बस बस। हाँ जी, हाँ जी।
ये क्या जो गार्लिक वाइन है उसी का पौधा है?
हाँ, ये गार्लिक वाइन है, अभी इसमें सर्दियों में आते हैं फूल, ब्लू ब्लू कलर के।
सर्दियों में आते हैं। ठीक ठीक ठीक।
जी जी।
तो अभी तो ये झड़ गए होंगे।
हाँ, इसमें खत्म हो चुके हैं।
और यहाँ मैं देख रहा हूँ कि बॉटल का बहुत अच्छा यूज किया है आपने।
बॉटल का, हाँ ये देखिए, इसमें ना जैसे मैंने मतलब एज ए स्टैंड यूज किया है इसको। अगर आप इसमें डायरेक्ट प्लांट लगाएंगे तो डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, और ऐसे आप इसमें जैसे चेंज करना है आपको या कुछ और किसी इसमें लगाना है तो ऐसे भी कर सकते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक ठीक ठीक
इसको निकाला, शिफ्ट शिफ्ट कर लिया, और या फिर हाँ, वेट हाँ।
ठीक ठीक। क्योंकि डायरेक्ट हम लगाते हैं तो कई बार क्या होता है कि हमारे पौधे जब खराब होने लगते हैं फिर इसको निकालना, लेकिन इससे ये प्रॉब्लम नहीं आती।
हाँ, हाँ।
कभी भी आप ताज़े पौधे को यहाँ रख सकते हैं, चेंज कर सकते हैं अपने पौधे को।
ये नहीं आता। हाँ, आपको चेंज करना है कलर जैसे सीज़न अगर प्लांट्स लगाने हैं सीज़नली फूल कुछ ऐसा लगाना है तो आप चेंज भी कर सकते हैं।
ठीक ठीक। तो ये जैसे एक दूसरे के साथ जोड़ा है तो क्या नीचे से भी आपने होल किया है?
<laughs> हाँ जी, नीचे से होल करके फिर इस अ, बॉटल को ढक्कन को फिर कैप को अंदर से वो कर दिया।
इसके जो ढक्कन है अंदर से आपने लगाया है और ऊपर से इस तरह से काटा है आपने।
हाँ जी, बहुत मतलब हाँ, इसको कोई भी बना सकता है मतलब और और कम से कम जगह में जैसे लोग बोलते हैं ना कि हमारे पास जगह नहीं है और अ, सामान पॉट नहीं है तो आप ये बॉटल को फेंकिए मत, वेस्ट चीज़ों को मत फेंकिए।
बहुत सुंदर। हम्म हम्म।
मैं तो ख़ैर कुछ भी नहीं फेंकती हूँ।
बिल्कुल, ये तो मुझे दिखाई दे रहा है हर एक वेस्ट चीज का आपने बहुत अच्छे से यूज़ किया है।
जी, जी, जी।
और यहाँ गमलों में लगे हुए हैं बहुत सारे पौधे आपके, क्रोटोन, ड्रेसिना, ये सब मुझे दिखाई दे रहा है।
जी। जी।
तो ये सब तो आपके पहले के पौधे हैं ना, पुराने वाले?
हाँ, ये मेरे काफ़ी काफ़ी पुराने हैं। अ, ये मैं इनकी कटिंग कर करके ना अ, मतलब लोगों को बाँटती भी रहती हूँ।
हम्म हम्म। ठीक ठीक ठीक।
तो सर्दियों में सॉरी बरसात में जब काफ़ी सारे इनकी ग्रोथ अच्छी हो जाती है तो अलग-अलग छोटे-छोटे ग्लास में लगा करके मैं लोगों को बाँटती भी हूँ।
बहुत सुंदर। देखिए यहाँ भी इसी तरीके से बॉटल का जो है कर रखा है।
हाँ, एक ये है इसी तरह का, ये कलर चेंज कर दिया है मैंने। ये इसका नेचुरल कलर है, मैंने इसमें कलर नहीं किया है, फैंटा की बॉटल है और ऐसे ही इसमें भी इस तरह से।
ठीक ठीक ठीक। वो काफी अच्छा लग रहा है ग्रीन के अंदर इस तरीके से येलो बॉटल में आपने इसको अलग से डिब्बे में लगा दिया।
हाँ। जी।
और पत्थरों का देखिए यहाँ भी कितनी खूबसूरती से यूज किया है, छोटे छोटे। तो फेस बनाने से अलग ही लुक आता है,
थोड़ा-सा हाँ, वो लगता है कि अ, जान से आ जाती है।
मतलब एक जान सी आ जाती है पौधों में। और यहाँ मैं अगर क्रिएटिविटी दिखाऊं,
ये ये भी वेस्ट प्लास्टिक का एक अ, उसका बॉक्स को हाँ, बॉटल का आगे का फ्रंट का मतलब काट के
ये कोई बॉटल ही है ये भी, हाँ ठीक। देखिए अगर मैं पीछे दिखाऊं तो ये नॉर्मल सा बॉटल है जो हम कोल्ड ड्रिंक पीते हैं और उसी से ही ये सारा बना हुआ है।
हाँ। उसमें एक हमने ट्रैवल का ये फेस बना दिया और ये भी हमारा आपका 5 लीटर का जो आता है ना ऑयल can, वो है, मैंने गणपति बनाए उसमें।
oil can आता है। अरे वाह, एक से बढ़कर एक चीज है। और ये सब जो है आपके चैनल पर ये मिल जाएगा।
हाँ जी, ये सब देखिए और लोग कहते हैं ना कि हमारे प्लांट्स नहीं चलते हैं छोटे-छोटे उसमें।
ये तो बहुत छोटे-छोटे बॉटल है,
ये मैंने इतनी छोटी-छोटी कटिंग लगाई थी, देखिए अब कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है इसमें देखिए।
बहुत अच्छी ग्रोथ हो रही है।
ये और बल्कि ये देखिए कितनी इनका रूट्स इतनी वो हो गए, मुझे चेंज करने हैं ये।
और मैं देख रहा हूँ, देखिए कितनी
ये देखिए इतनी छोटी-छोटी बॉटल्स में भी और ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ना ये, ये रिंग्स मैंने ना टायर डीआईवाई किए थे तो उसके भी टुकड़े जो ऐसे गोल हमने ऊपर से कटिंग किए, वो भी मैंने वेस्ट नहीं फेंके <laughs> मैंने यहाँ पर इसका यूज़ कर दिया।
ठीक ठीक। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, ये सब टायर के अंदर का जो है उसी को काट करके ये बना दिया।
हाँ। हाँ, काफ़ी मैंने टा टायर डीआईवाई भी बनाए थे।
देखिए, और इसमें नॉर्मल जो कलर होता है ऑयल पेंट, उसी का यूज आपने किया है इसमें, बचे हुए कलर है।
हाँ, मैं वो घर के बचे हुए कलर जैसे हम वॉल पेंट होते हैं या ऑयल पेंट जो भी है।
ठीक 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 ठीक। पूरा यहाँ से अंदर गली में तो हम जाएंगे ही लाइन जाएंगे, लेकिन गली में जो है कहाँ से एंट्री करें मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि इस जगह से एंट्री करते हैं सबसे पहले।
<laughs>
ये भी देखिए, ये बॉटल की ढक्कन है क्या?
हाँ जी, हाँ जी।
तो इसी से आईज आपने बना रखा है।
हाँ, ये मैंने वो मतलब इसको ना ये आता है जो हमारा टाई, वो क्या बोलते हैं, टाई बेल्ट, छोटी सी, उससे उससे कवर कर दिया ताकि ये चिप, जैसे हम ग्लू से या किसी चीज़ से चिपकाते तो वो निकल सकता था, तो मैंने उसको कवर कर दिया, बाकी बाहर से वॉल पुट्टी लगा करके इसको इसके आईज और ये लिप्स बना दिए और कितना खूबसूरत लग रहा है देखिए सिर्फ।
हम्म हम्म हम्म। ठीक ठीक ठीक। मैं अगर इधर से एक बार दिखाता जाऊं तो एक बार जो है इधर भी चलते हैं और फिर जो है और भी बहुत सुंदर सुंदर DIY है तो वहां भी चलेंगे।
हाँ, यह मेरा
और ज़्यादा मैं अगर बात करूंगा तो वीडियो का जो है इतनी लंबी बन जाएगी, पूरा दिन निकल जाएगा, एक दो घंटे इसी में लग जाएंगे।
<laughs>
तो मैं सीधा सीधा प्लांट दिखाते हुए आपको ले चल रहा हूँ और एक एक चीज़ के बारे में डिटेल जानना हो अगर आपको तो एक एक चीज़ के बारे में जान सकते हैं इनके जो चैनल है उसमें जाकर के, जिसका लिंक मैं आपको दे दूंगा।
जी। हम्म। हाँ, ये तो मेरे पीछे सब।
ये ये क्या वर्मी कंपोस्ट वगैरह है क्या इसमें?
हाँ, नहीं मैंने इसमें ना गेंदा और वो गुलदावरी जो लगाई थी, तो उसके बाद हाँ, अभी ये सब शेड में रख दिए ना सारे, ये तो शेड में रख दिए, मैंने कहा ये पीछे का एरिया आ गया।
अच्छा अच्छा, तो उसी को निकाल दिया तो अब मिट्टी थोड़ी देर के लिए है। ठीक ठीक ठीक।
<laughs> ये देखिए।
ये पूरी गैलरी अगर दिखाऊं, भरा पड़ा है कुछ ना कुछ चीजों से।
हम्म, ये देखिए, अब ये देखिए हमारा एक नॉर्मल सी बॉटल है, इसको हमने ऐसे ये इसकी आईज और लिप्स बना दिए और कितना अच्छा ग्रोथ कर रहा है प्लांट इसमें।
हम्म हम्म हम्म। बिल्कुल।
ये देखिए छोटी छोटी से छोटी बॉटल में भी हमारा जी।
देखिए कोई भी चीज जो है, हर एक चीज में क्रिएटिविटी आपको रहेगी। बिल्कुल एक Creative Garden कह सकते हैं पूरी तरीके से, हंड्रेड परसेंट।
ये देखिए इसमें ऐसा लग रहा है कि जैसे इसके कर्ली हेयर। <laughs>
बिल्कुल, बहुत सुंदर।
मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे छोटे से छोटे ग्लास में भी इतने अच्छे ग्रोथ करते हैं, साल साल भर तक प्लांट्स उसमें रहते हैं और फिर मैं उनको लोगों को हाँ, ये बहुत, ये मेरा शायद पहला या दूसरा वीडियो मैंने इसका शूट किया था।
ये सब तो बहुत पहले के बने हुए होंगे ना?
इसमें प्लांट्स अभी सूख रहे हैं तो वो लगाने हैं इसमें।
इसका शूट किया था। ठीक ठीक ठीक। थोड़ा सा हम इस साइड को भी चलते हैं।
हाँ,
इस साइड में क्या क्या है?
इस साइड में हमारा ये रबड़ प्लांट है वेरीगेटेड, ये हो गया।
अच्छा, ये
कई लोग इसको बरगद समझ लेते हैं गलती से।
यहाँ पर जो है नीचे इसका साइकिल्स भी है क्या?
हम्म, ये भी पुराना है बट ये इसकी का, इसके ना बहुत चुभन वाली होती है तो मुझे थोड़ा सा वो लगता है।
ये तो काफी पुराना हो चुका है। हम्म हम्म। चलो इसके पॉट को भी चेंज करने की जरूरत है, अब तो बहुत छोटा हो गया इसके लिए पॉट।
हाँ, छोटा हो गया इसके लिए। दो थे मेरे पास, एक
हर जगह कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी मैं दिखाते हुए आपको चल रहा हूँ।
इसमें ये ये हाँ, ये भी पाँच लीटर का ये।
ये ये क्या है? ये प्लास्टिक का ही डिब्बा है ना? पाँच लीटर का। ये मिल्क के लिए कई बार यूज किया जाता है।
हम्म, और हाँ, उसके लिए देखिए इतना अच्छा ये छोटा सा मैंने लगाया था। मुझे मुझे लगता है शायद मैं नर्सरी से मुझे कहीं से किसी ने ऐसे ही दे दिया था एक छोटा सा नॉर्मल सा, इतना बड़ा।
ठीक ठीक ठीक। वो नॉर्मल सा प्लांट है और ये मरते भी नहीं है, ये बहुत अच्छे चलते हैं।
बहुत हार्डी प्लांट होते हैं। और ये हमारा कोलियस की एक ग्रीन वाली वैरायटी देखिए।
ठीक ठीक ठीक।
ये जी जी जी।
अच्छा, ये कोलियस की वैरायटी है? ठीक ठीक, बिल्कुल ग्रीन वाली वैरायटी है।
ये हाँ, ये रिबन ग्रास की है शायद।
रिबन ग्रास है, फिर यहाँ भी है, इसको आपने थोड़ा सा बांध रखा है,
हम्म, बांध रखा है ना ये सूख, अभी ये डोरमेंसी पीरियड्स में है ये, ये भी ये भी, तो ये सब सारा वो हो गए सब।
डोरमेंसी में है इस वजह से। देखिए एक एक क्रिएटिविटी को दिखाता हूँ, हर एक चीज का यूज कर रखा है।
<laughs>
जो चीजें हम फेंक देते हैं कई बार, वही चीजें जो है पॉट में लगा रखा है इन्होंने।
उससे थोड़ा-सा अच्छा लगता है देखने में और कलर भी आ जाता है गार्डन में।
ठीक।
फिर प्लांट्स तो हर कोई लगा सकता है ना, बट ये
बिल्कुल, बिल्कुल। देखिए ये जितने भी बॉटल है इन सब चीज़ों को अक्सर हम फेंक देते हैं, लेकिन उसी में थोड़ा-सा आपने कलर किया, फेस बना दिया और पॉट में आपने रख दिया सिंपली।
हाँ जी, हाँ जी। हुँ। जी, बस जी, जी। कई बार होता है कि जैसे मैं प्लांट ये प्लांटर बनाती हूँ तो उतने नहीं बना पाती हूँ तो कुछ को ऐसे कलर करके ऐसे रख दिया।
और ये जो स्टैंड है क्या लोकल जो बनाते हैं वेल्डिंग वाले उन्हीं से ही बनवाया ना?
हाँ, ये उन्हीं से बनवाया मैंने क्योंकि ना नीचे रखने में काफ़ी गंदगी वगैरह हो जाती थी, तो साफ-सफाई करने में दिक्कत होती थी।
हम्म, हम्म। तो साफ सफाई करने में कोई भी दिक्कत नहीं होती है इससे।
जी, हाँ।
और इसके बाद जो है
और ये देखिए ये भी मेरा डीआईवाई है। मैंने सीमेंट से कपड़े और सीमेंट की हेल्प से ये बनाया है एक पॉन्ड इसके लिए।
इसमें इसमें और कुछ बेस भी है या केवल सीमेंट है? मतलब उसी से बनाया, तसले के ऊपर रख करके ऐसे आपने बना दिया और नीचे एक स्टैंड के ऊपर आपने रख दिया इसको।
नहीं, नहीं सीमेंट और कपड़ा थोड़ा-सा उसको हार्ड किया। हाँ जी, हाँ जी, हाँ। जी। जी, मुझे चाहिए था ना इसके लिए। हाँ, स्टैंड के ऊपर रख दिया।
ठीक ठीक, बहुत सुंदर।
वो टायर भी मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए। ये भी मेरा डीआईवाई है, मैंने इसको बनाया था और इसी के जो मैंने इतना एरिया एरिया ना इतना चौड़ा था ये, इतनी कटिंग ऐसे गोलाई में जो निकली, तो वही मैं जो आपको दिखा रही थी मैंने उधर लगाए हैं।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म।
काफ़ी ऐसे मैंने काफ़ी सारे बनाए थे, किसी में प्लांट लगाए हैं।
ठीक ठीक ठीक। तो ये पानी कैसे रुका हुआ है, जैसे टायर है तो?
ये मैंने इसको पक्का किया है मतलब अ, जाली हाँ, जाली वगैरह सीमेंट से पूरा वो किया है।
नीचे से भी? ठीक ठीक। और चाहे तो इसके अंदर कोई इस टाइप का जो तसला वगैरह है वो रख करके भी इसके अंदर पानी डाल करके भी लगा सकते हैं।
हाँ, हाँ, वो भी कर सकते हैं। वो हाँ, वो भी कर सकते हैं बट मैंने जी।
तो बहुत सुंदर लग रहा है ये, कलर करने के बाद पता ही नहीं चलता कि ये टायर है।
हाँ, इसमें अभी मैंने अभी कलर किया है तो थोड़ा-सा डिज़ाइन भी बनाना है और पहले दूसरा कलर था, मैंने अभी कलर चेंज किया है।
और ये तो चीजें जो होती है ना बहुत लॉन्ग लास्टिंग भी होती है, खराब ही नहीं होते।
हाँ, ये बहुत काफ़ी अच्छी चलती है।
और इधर इधर मैं अगर आ जाऊं घर में तो यहाँ देखते हैं क्या बना रखा है हमने।
<laughs> ये भी देखिए हमारा ना एक वो था अ अ, घड़ा कह लीजिए या सुराही कह लीजिए, ये अ, मैंने उसका भी डीआईवाई बनाया था तो अचानक एक दिन वो टूट गया और टूटा भी कैसे किस तरह से 2 हिस्सों में, आधा ये है, आधा ये।
हम्म हम्म हम्म।
तो मैंने कहा इसका मुझे कुछ बनाना है, मैंने इसको इस तरह से ट्रिपल प्लांटर बना दिया और ये अलग से इसमें एक ये पाइप में हाँ।
ठीक ठीक। एक पाइप आपने फिट कर दिया पूरा।
तीनों को ऐसे कर दिया, ये दो दोनों को और इसको ऐसे रख दें, तो ये अलग से आप हटा भी सकते हैं।
ठीक है, तीनों को आपस में जोड़ दिया। ये तो ये सारी चीजें आपके वीडियोस में मिल जाएगी किस तरीके से आपने।
हाँ, इसका शायद मैंने वीडियो नहीं बनाया है।
ठीक ठीक, तो जरूर आप इसको डिस्क्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि अब बहुत सारी चीजें याद भी नहीं है कि कौन सा वीडियो बनाया कौन सा नहीं बनाया, तो चैनल पर जरूर आप लोग विजिट कीजिएगा।
बनाया है? हाँ, शायद मैंने बना हाँ। <laughs> ज़रूर, ज़रूर। हाँ, ये ज़रूर।
आपने अपने चैनल का क्या नाम बताया?
Antra creations.
Antra creations, ठीक ठीक।
जी।
तो मैं जो है लिंक बिल्कुल डाल दूंगा उसमें, ताकि सभी लोग इस चीज़ का फायदा ले सके।
ज़रूर, ज़रूर। ज़रूर।